Welcome back to my YouTube channel paper hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र B.Com 1st semester में है, बिजनेस स्टैटिस्टिक्स का पेपर आप देख रहे हैं और ये बात करने वाले हैं Agra University वालों के लिए, जिसका भी Agra University है और B.Com 1st semester का पेपर देने वाले हैं। तो मैं आपसे बोल रहा हूं कि 2022 में इसके अलावा कुछ और मत पढ़ना। 75 नंबर का आपका रिटन एग्जाम होगा, जिसमें से 10 क्वेश्चन लघु उत्तर क्वेश्चन, 5 वेरी शॉर्ट क्वेश्चन और 2 क्वेश्चन जो पूछे जाएंगे वो करने होंगे लॉन्ग क्वेश्चन। टोटल आपको क्वेश्चन करने हैं बेटा सत्रह <clears throat> सत्रह क्वेश्चन करने होंगे और लगभग में आपसे जो पूछेगा वो 25 से 30 क्वेश्चन पूछेगा, जिसमें से 17 क्वेश्चन करने होंगे। तो सभी 25 क्वेश्चन पूछेगा जिसमें 17 क्वेश्चन करने होंगे। सभी छात्रों से कहना चाह रहा हूं कि paper hacker को अभी सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर दो, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर दो, यहां से बाहर कुछ नहीं जाने वाला। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लाएंगे, मैं आपसे वादा कर सकता हूं, कोई आपको फेल करने वाला नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अभी। <clears throat> देखो बेटा याद रखो, पहला क्वेश्चन पे टिक लगा लेंगे, आपके पास बुक नोट्स गेस पेपर सब कुछ होगा, आप उस पर टिक लगा लीजिए। यहां देखिए, यहां पहला क्वेश्चन बोला गया है संख्यांकी का अर्थ क्या होता है। संख्यांकी का अर्थ क्या हो, क्षेत्र की सीमाओं के बारे में याद कर लेना है संख्यांकी, और संख्यांकी अनुसंधान के आयोजन के बारे में याद कर लेना है। अनुसंधान क्या है, उसके आयोजन के बारे में याद करेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे क्या रहने वाला है। तो उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को देखेंगे। देखो निदर्शन क्या होता है, निदर्शन अनुसंधान क्या हो, उनकी विशेषता, उनके गुण दोष के बारे में आपको याद करना है, ये क्वेश्चन याद करना है। उसके बाद में प्राथमिक सम्मक क्या होता है, प्राथमिक सम्मक के बारे में, उनके प्रकार, प्राथमिक और द्वितीय गुण दोष, उनकी सीमाओं के बारे में याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है संख्यांकी माध्य क्या होता है, संख्यांकी माध्य क्या है उसके बारे में, उद्देश्य, प्रकार, उनके कार्य, उनके महत्व, सीमाओं के बारे में याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अभिकिरण क्या होती है, अभिकिरण उनके उद्देश्य, उनके महत्व को बताइए, अभिकिरण के बारे में याद करेंगे, उनके उद्देश्य क्या होते हैं, उनके महत्व क्या है, ये याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे जो है आपके लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, जिसे कहते हैं सहसंबंध क्या होता है, सहसंबंध के प्रकार, उनकी सीमाओं को याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट। मैं आपसे इतना कह सकता हूं कि 85% यहीं से आएगा।
उसके बाद में देखो, उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं कि सूचांक की विशेषता, उनका उपयोग कहां किया जाता है। सूचांक को निर्देशांक भी बोला जाता है, उसको आपको देखना है। कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसमें से न्यूमेरिकल क्वेश्चन, तो आप न्यूमेरिकल क्वेश्चन जो जो आपको इंपॉर्टेंट लगे वो कर सकते हो, ठीक है। न्यूमेरिकल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। देखो मैंने आपकी आगे देखो डीडी गोरखपुर यूनिवर्सिटी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे, वही क्वेश्चन एग्जाम में आए थे जो गोरखपुर में यूनिवर्सिटी के लिए दिए थे, वही क्वेश्चन पेपर में पूछे गए थे। तो सभी छात्रों से कहना चाह रहा हूं कि जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं वो तैयार करके जाओ। ये है आपका व्यावसायिक प्रबंध क्या होता है, व्यावसायिक प्रबंध को देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन को उत्तम, देखो यहां बोला है उत्तम मध्य क्या होता है, समांतर मध्य और उनके गुण दोषों के बारे में देखना है, ठीक है। <coughs> ठीक है, उसके बाद में आप देखेंगे, उसके बाद में देखेंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है बहुलक। बहुलक क्या होता है, उनके गुणदोष के बारे में याद करेंगे। बहुलक क्या है, बहुलक के गुणदोष बताइए। परास क्या होता है, परास विस्तार उनके बारे में बता। देखो एक होता है परास, परास को विस्तार भी बोला जाता है, ठीक है, ये क्वेश्चन देखेंगे। मध्य विचलन के गुणदोष क्या होते हैं, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है कि मध्य विचलन के गुणदोषों के बारे में याद करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है विषमता मापने की विधि क्या होती है, बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट है, विषमता शॉर्ट में पूछेगा आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कार्ल पियर्स का जो सहसंबंध गुणांक विधि थी, उस विधि के बारे में आपको याद करने की विधि थी, सहसंबंध गुणांक को ज्ञात करने की विधि को याद करना है। और उसके बाद में जीवन निर्वाह जो देशांक होता है उसे, उसकी परिभाषा को याद कर लेना है, मतलब किसे कहते हैं, तो परिभाषा आपको देखना है। ये थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन, जो आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस ला सकते हैं Agra University वालों। मैं सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल paper hacker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। Thank you for watching this video, bye bye दोस्तों।